जय श्री कृष्णा दोस्तों, Apna Desh चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, कार्तिक मास की चतुर्दशी को छोटी दिवाली, अमावस्या को बड़ी दिवाली और Kartik Purnima को dev दिवाली का पर्व मनाया जाता है। लेकिन बहुत से लोग ये नहीं जानते कि आखिर दिवाली का पर्व मनाया क्यों जाता है। दोस्तों, इससे जुड़ी बहुत सारी कहानियाँ, कथाएं आती तो उनका सारांश इस वीडियो में हम जान लेते हैं। लेकिन दोस्तों, आप कमेंट करके ये जरूर से बताएं कि क्या आप dev दिवाली का पर्व मनाते हैं। और दोस्तों, इस दिन आठ जगह ऐसी होती है जहाँ पे आपने दीपदान दीपदान अवश्य करना चाहिए। ये जगह कौन सी, इसका डिटेल वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों, Kartik Purnima के दिन त्रिपुरासुर का वध किया था भगवान भोलेनाथ ने, और त्रिपुरासुर का संहार करने के कारण ही भगवान भोलेनाथ का नाम पड़ा था त्रिपुरारी। और दोस्तों, इसी वजह से ही Kartik Purnima जो है tripurari purnima के नाम से भी जानी जाती है। इसलिए इस दिन भगवान भोलेनाथ की पूजा का भी विधान आता है। इसके साथ ही कहते हैं कि मत्स्य अवतार जो भगवान विष्णु ने लिया था सतयुग में, वह अवतार भी Kartik Purnima के दिन ही, ही भगवान विष्णु ने लिया था, इसलिए ये दिन बहुत खास है। और इसके साथ ही भगवान श्री कृष्ण को इस Kartik Purnima को ही आत्मबोध हुआ था। तो कहते हैं ज्ञान के लिए, हर तरह की शक्ति के उत्थान के लिए ये दिन बहुत ज़्यादा खास होता है, इसलिए इस दिन को महत्व दिया गया है। साथ ही तुलसी जी का प्राकट्य भी कहते हैं इसी दिन ही हुआ था। इसके साथ ही कहते हैं ये देवताओं की दिवाली है, क्योंकि देव उठनी एकादशी के दिन देवता जागते हैं और Kartik Purnima के दिन वे यमुना तट पर स्नान करके दिवाली मनाते हैं। लेकिन दोस्तों, इसके पीछे पीछे कहानी एक्चुअली में ये है कि जब बाली ने सभी देवताओं को स्वर्ग से निष्कासित कर दिया था, स्वर्ग पे अपना आतिथ्य कर, आधिपत्य कर लिया था, तो सभी देवताओं ने भगवान विष्णु से प्रार्थना की और भगवान विष्णु ने वामन रूप लेकर के बाली से तीन पग में सारा भूमंडल ही, ही नाप लिया था और तीसरा पग बाली के सर पे रखा था। और जब भगवान विष्णु ने देवताओं को वापस स्वर्ग प्रदान किया तो स्वर्ग प्राप्ति की खुशी में उन्होंने गंगा स्नान किया था और दीपदान किया था, और इसी वजह से इस दिन को dev दिवाली के रूप में मनाया जाता है। दोस्तों, अगर आप भी dev दिवाली मनाते हैं तो कमेंट करके जरूर से बताएं और इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो शेयर कर लीजिएगा।